ल्ड्टूटोरियल.com इस फ्री वर्लडवाइड उनलाइन स्टडी वेबसाइट हेलो फ्रेंड्स आज का हम इस लेसन में देखते हैं कोरल डा से सम्मधित कोरल डा में क्या होता है कि जब हम कोरल डा नया इन्स्टाल करते हैं और इस तरीके का मैसेज दिखाता है अंधर ये होता है का मतलब का मैसेज दिखाता है यू एल लैंग्वेज रेइस्टरसन लिस्ट इस इन्वैलिट और कोरल डा इस तरह से स्टार्ट नहीं हो पाता है तो इस प्रावलम को हम कैसा सॉल्व करेंगे यह हम इस सेशन में देखेंगे तो इसके लिए इसको थोड़ा समबंद करते हैं इसके लिए मैं क्या करना तो यहां पर हम लिख लेते हैं कि कंट्रोल पैनल कंट्रोल पैनल को में स्टार्ट करते हैं और यहां पर जो अनिस्टाले प्रोग्राम्स और प्रोग्राम्स देखा दिया रहता है यहीं हम क्लिक कर देते हैं अनिस्टाले प्रोग्राम्स पर उसके बाद यहां पर जो हमार है कुछ इसका प्रोसेस है वह चलने स्टार्ट हो जाते हैं फिर हम यहां पर येस कर देते हैं और लिए आप देखोगे कि यह आप रिपेरिंग के प्रोसेस टो हो रहा है और लिए चलने के बाद ये धिरे-धिरे करके ऐसे ही हो जायागा अब देखते हैं इसमें क्या-क्या प्रोसेस चल ला है और क्या-क्या आप चीज़ें इसमें यह हमसे पूछ रहा है जब भी कुछ पूछ रहा है हमें येस करते जाना इसके बाद ये खुद ही आटोमेटिक सारा जो रिपेरिंग काम है खुद ही सब कुछ सही कर देगा हमनों कुछ ज्यादा नहीं करना है अब फुद ही आटोमेटिक साही हो चुका है अब अगर हम इसको अब स्टार्ट करके देखते हैं क्या करते हैं यह देख अगर भी नहीं स्टार्ट हो रहा है तो आप इसको एक बड़ रिस्टार्ट करके देख सके लेकिन मेरा तो सिस्टम बिने रिस्टार्ट के हुए सही हो तो हम आसा करते हैं आपके प्राब्लम सॉल्ट हो गई होगी अगर नहीं हुई है तो आप कमेंट सेक्षन में इसके बारे में और कुछ चनकारी ले सकते हैं